Admission 2022 के लिए जिस छात्र का भी नाम पहली मेरिट लिस्ट में आया है या पहली मेरिट लिस्ट में नहीं आया है, उन सभी को यहाँ पे देखिएगा Inter Admission का Date जो है वो यहाँ पे बढ़ाया गया है। साथ ही साथ बोला गया है कि कॉलेज और विषय भी आप सभी यहाँ पे बदल सकते हैं। कॉलेज में जाकर आपको कौन सा फॉर्म भरना है, विषय आपको कैसे बदलना है, क्योंकि कॉलेज में जब एडमिशन लेने जाइएगा तो वहाँ भी आपको एक फॉर्म दिया जाएगा और वहाँ भी जो फॉर्म दिया जाएगा मैं बताने जा रहा हूँ उस फॉर्म को आपको कैसे भरना है, सारी जानकारी यहाँ पर बताई जा रही है। अगर आप स्लाइड अप करते हैं तो आपको सेकेंड मेरिट लिस्ट में मौका दिया जाएगा, ठीक है। कैसे करना है स्लाइड अप, सारी जानकारी दी जा रही है। पूरी वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कर दें। एडमिशन लेने से पहले जरूर से जरूर इस वीडियो को देख लें, क्योंकि साफ साफ क्लियर कर दिया गया है कि कॉलेज और विषय बदलने का भी छात्रों को मौका दिया जाएगा। यानी अगर किसी छात्र को कॉलेज पसंद नहीं है, गलती से कोई विषय चूज कर लिए हैं, चूज करना था साइंस गलती से कॉमर्स कर लिए हैं, चूज करना था कॉमर्स गलती से आर्ट्स कर लिए हैं, उन सभी छात्रों को भी मौका दिया जा रहा है। सब कुछ आप चेंज कर सकते हैं, यानी पूरी तरीके से बोले तो आप एडिट कर सकते हैं। Inter Admission का Date भी यहाँ पे बढ़ेगा और स्लाइड अप करने वाले जो भी छात्र हैं उनको सेकेंड मेरिट लिस्ट में नाम दिया जाएगा और उसके बाद जो है वो सभी छात्र यहाँ पे एडमिशन जो है वो यहाँ पे करा सकते हैं। देख सकते हैं कि आपका मेरिट लिस्ट में जिस कॉलेज में आपका नाम आया होगा उस कॉलेज का नाम जो है आप मेरिट लिस्ट डाउनलोड किए होंगे वहाँ पे आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं एग्जांपल के लिए मैंने एक मेरिट लिस्ट लिया है और इसमें देखिए यहाँ पे दिख रहा है कॉलेज का नाम और स्ट्रीम भी दिख रहा है साइंस। मान लीजिए किसी स्टूडेंट को स्ट्रीम चेंज करना है, ठीक है, या उसको कॉलेज चेंज करना है, तो इसके लिए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने मौका दिया है। देखिएगा ध्यान से, बिल्कुल समझेंगे बिल्कुल ध्यान से। सबसे पहली बात कि आपके मेरिट लिस्ट में लिखा हुआ कि 11 अगस्त से 18 अगस्त तक आप लोगों को एडमिशन लेना है, ठीक है, इसमें भी आपको मौका दिया है। और अगर आपको लग रहा है कि आ, मैं जो कॉलेज चूज किया था वो कॉलेज मुझे नहीं मिला है, है ना, कॉलेज से मैं संतुष्ट नहीं हूँ, तो उसके लिए कॉलेज फिर से प्रेफरेंस चुनने का भी मौका दिया है, ठीक है। ध्यान से देखिएगा पूरी वीडियो को। आप मेरिट लिस्ट चेक किए थे जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा हूँ, तो यहाँ पे ऐसा पेज आपका खुला था, ठीक है। तो इस तरीके से आप मेरिट लिस्ट चेक किए थे। सबसे पहले ध्यान से देखिएगा आपको करना क्या है, कैसे आपको दोबारा यहाँ पे मौका मिला है, और अगर एडमिशन नहीं भी करवाए हैं तो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, ठीक है। देखिए मेरिट लिस्ट डाउनलोड करने के लिए आप लोग यहाँ पे क्लिक किए होंगे और यहीं पे आपको डिटेल्स जो है वो सबमिट करना। पे फिर से आपका मोबाइल नंबर और अपना पासवर्ड जो है वो डालकर और कैप्चा कोड डालकर यहाँ पे, ठीक है, इंटर कैप्चा कोड डालकर लॉगिन कर लेना है। उसके बाद देखिए आपके सामने जो पेज खुल जाएगा उस पर आप ध्यान से देखिएगा। देखिए जब लॉगिन कीजिएगा तो आपका डैशबोर्ड इस तरीके से खुलेगा, ठीक है, जहां पे आपको सब कुछ इन्फॉर्मेशन होगा। लेकिन ऊपर जाइएगा तो आपको थ्री डॉट मिलेगा, ठीक है, जैसे ये कॉलेज प्रेफरेंस है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ठीक है, नीचे कॉलेज प्रेफरेंस आपको दिखता है। तो सीधे आप जब आप थ्री डॉट पे जाएंगे तो यहाँ पे देखिएगा आपको पर्सनल इंफॉर्मेशन, ऑप्शन प्रेफरेंस, है ना, सीए प्रिंट और स्लाइड अप यहाँ पे दिखेगा और डाउनलोड इंटीमेशन लेटर लास्ट में दिखेगा। तो आपको देखिए करना क्या है, अगर आपका First Merit List में नाम आ गया है, पहला नंबर आपको कॉलेज मिल गया है, तो आपका जो कॉलेज मिला है उस कॉलेज में आपको एडमिशन है, ठीक है, उसी कॉलेज में लेना है। लेकिन अगर आपको पहला चॉइस नहीं मिला है तो आप ऑप्शन प्रीफरेंस जो कि सेकेंड नंबर पे शो हो रहा है उसमें जाकर आप कॉलेज चेंज कर सकते हैं, ठीक है, और स्लाइड अप भी कर सकते हैं जो कि चार नंबर पे आपको दिख रहा है। इससे क्या होगा कि आपका सेकेंड मेरिट लिस्ट में 100% नाम आ जाएगा और आपका एडमिशन भी 100% होगा, ठीक है। अगर आपका First Merit List में नाम आ गया है और अगर आप एडमिशन नहीं लेना चाह रहे हैं, आपको लग रहा है कि मुझे गलती से वैसा कॉलेज सेलेक्ट हो गया और मुझे वो कॉलेज नहीं चाहिए, तो इसके लिए भी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने आपको मौका दिया है। आप चाहें तो एडमिशन नहीं ले सकते हैं। आपको तीसरी मेरिट लिस्ट आने के बाद जो आपका स्पॉट एडमिशन होता है उसमें सभी छात्रों को फिर से मौका दिया जाएगा। आप मनपसंद कॉलेज में बिना रजिस्ट्रेशन किए हुए भी डायरेक्ट एडमिशन ले पाएंगे, लेकिन उसके लिए आपको थर्ड मेरिट लिस्ट के बाद का इंतजार करना होगा। अगर किसी छात्र के पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, माइग्रेशन सर्टिफिकेट नहीं है या आ, कोई अन्य सर्टिफिकेट नहीं है, तो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने यहाँ पे साफ क्लियर किया है कि आपको स्कूल कॉलेज जो है वो आपको टाइम देगा जमा करने का, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे आपको 18 अगस्त लिखा हुआ मिलेगा, लेकिन यहाँ पे डेट जो है वो यहाँ पे बढ़ इसलिए रहा है क्योंकि कॉलेज जो है लगातार बंद चल रही है, 15 अगस्त के कारण भी बंद है और ऐसे में 18 अगस्त तक सभी छात्रों का एडमिशन होना नामुमकिन है। अब यहाँ पे देखिए कि आपको यहाँ पे आ, फॉर्म जो है वो क्या भरना है, कॉलेज में आपको कौन सा फॉर्म मिलेगा। आपके अलग अलग कॉलेज में फॉर्म का नाम अलग हो सकता है, यानी कॉलेज का नाम अलग हो सकता है, स्कूल का नाम अलग हो सकता है, लेकिन वहाँ पे आपको एक फॉर्म भराया जाएगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद भी कॉलेज रिकॉर्ड के लिए आपको फॉर्म भराया जाता है। तो जो भी रजिस्ट्रेशन में आप मेंशन किए थे बिल्कुल आपको सेम टू सेम डालना है, नहीं तो आपका एडमिशन जो है वो कैंसिल भी हो सकता है, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान से जो भी रजिस्ट्रेशन में डिटेल डाले हैं, जो भी नाम वगैरह सब डाले हैं, सही सही इसमें भी आपको डालना है और फोटोग्राफ्स भी आपको डालनी है। लेकिन आपको बता दें कि यहाँ पर जो नंबर कॉलम नंबर 9 है उस पर ध्यान से भरना है। कॉलम नंबर 9 से देखें तो यहाँ पे आपको विद्यालय का नाम, प्रवेश तिथि है ना, छोड़ने की तिथि, पंजीयन संख्या, ये पिछला रिकॉर्ड आपको यहाँ पे मांगा जा रहा है, या दसवीं में आपके क्या मार्क्स थे, किस बोर्ड से आप पास किए हैं, सारी डिटेल जो है कॉलम नंबर 9 में आपको बहुत अच्छे से भरनी है, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा जहां से आपका एसएलसी ले रहे हैं या टीसी ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट है, ठीक है, कब स्कूल छोड़े हैं, ये सब डेट जो है बिल्कुल आपको सटीक डालना है, जो भी आपका माइग्रेशन है या एसएलसी जो भी आप लेकर जा रहे हैं। अगर आपके पास नहीं है तो भी आपको यहाँ पे घबराने की बात नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए विषय का चयन भी यहाँ पे आपको फिर से कर लेना है, ठीक है। कुछ विषय जो है वो आपके फिक्स होते हैं, ये प्रिंटेड जो है वो फॉर्म आपका पुराना भी हो सकता है, तो आपको घबराना नहीं है, क्योंकि आप जो है हंड्रेड मार्क्स का ही आपका हिंदी और इंग्लिश पूछा जाता है। पचास नंबर की कहानी जो है वो पुरानी हो गई, अब नहीं होता है पचास नंबर का, ठीक है। तो फॉर्म आपको पुराना मिल सकता है, तो आपको दिक्कत नहीं लेना है। आपको सौ नंबर वाले हिंदी और इंग्लिश का चयन करना है और बाकी तीन अन्य सब्जेक्ट जो है वो आप अपने अनुसार, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ है तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ लेंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो है तो उस अनुसार लेंगे, आर्ट्स के स्टूडेंट है तो अपने अनुसार लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे बायो के स्टूडेंट है तो अपने अनुसार वहाँ पे तीन अलग सब्जेक्ट का चयन करेंगे, लेकिन हिंदी इंग्लिश सौ नंबर का आपका कंपलसरी है, वो आपको लेना ही है। जो हिंदी इंग्लिश के अलावा कोई और सब्जेक्ट लेना चाहते हैं वो भी यहाँ पे अपने सब्जेक्ट का चयन यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको बता दें कि कुछ डॉक्यूमेंट्स जो आपके पास नहीं है उसके लिए भी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति आपको एक्स्ट्रा यहाँ पे टाइम देने जा रही है। पहले डॉक्यूमेंट की बात कर लें तो यहाँ पे देख सकते हैं कि विद्यालय परित्याग प्रमाण पत्र, जिसे हम एसएलसी बोलते हैं या माइग्रेशन सर्टिफिकेट बोलते हैं बिहार बोर्ड से बाहर के बच्चों के लिए, ठीक है। तो ये सभी आपको जो है वो वहाँ पे जमा करना होगा, ठीक है। उसका फोटोकॉपी भी, अंक पत्र का भी दो फोटोकॉपी, जाति प्रमाण पत्र का भी दो फोटोकॉपी, इसके अलावा कोई अन्य डॉक्यूमेंट्स है तो उसके भी फोटोकॉपी, ठीक है। तो जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास है वो आप वहाँ पे मुहैया करा लेंगे और बाकी जो है वो आपको वहाँ पे टाइम दिया जाएगा, ठीक है। बाद में भी आप सबमिट कर सकते हैं, तो आपको कोई घबराना नहीं, आराम से आपका एडमिशन हो जाएगा। सारी जानकारी मैंने समझा दी है। अगर वीडियो आप पूरी देखे होंगे तो टेंशन फ्री होकर जाइए। अगर एडमिशन नहीं लिए हैं तो सोलह अगस्त से जाकर आप अब एडमिशन जो है वो करा लीजिए, क्योंकि पंद्रह अगस्त को तो कॉलेज ऐसे ही बंद रहेगा, ठीक है गाइज। तो बने रहे चैनल पे, जो भी अपडेट आएगी आपको ऑफिशियल अपडेट सबसे पहले यहाँ पे आपको मिल। तो फटाफट वीडियो को शेयर कर दे अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, जरूर से ज्वाइन।